अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप Google Scratch में किस तरह गेम्स डेवलप कर सकते हैं। सो, हमारी डिफरेंट वीडियोस होंगी, ये स्टार्टिंग वीडियो है। सो फर्स्ट ऑफ़ ऑल आपको इंटरनेट की ज़रूरत है टू डाउनलोड Google Scratch, क्योंकि Google Scratch को आप ऑनलाइन भी काम कर सकते हैं without installing, and if you need कि आप उसको डाउनलोड करें और आप उसको फिर इस्तेमाल करें तो आप गूगल पर जाएं और गूगल पर लिखें Google Scratch offline editor. So Scratch offline editor का जो पहला लिंक आएगा, Scratch आपको पता है एम आई टी यानी कि मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एक यूएस की यूनिवर्सिटी है जिसका ये प्रोजेक्ट है। Scratch ऑफलाइन एडिटर में जाकर आप स्क्रॉल डाउन करें। अगर आपके पास विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है, मैक है या एंड्रॉयड है तो आप इसको डायरेक्ट डाउनलोड पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड और इंस्टॉल करने के बाद आपके पास Scratch इस तरह आपकी स्क्रीन के ऊपर शॉर्टकट आ जाएगा या आपके पास इंस्टॉल हो जाएगा। तो आप स्टार्ट मेन्यू में जाकर Scratch लिखेंगे तो आपके पास Scratch की ये ऐप आ जाएगी। इस Scratch की ऐप को हमने अभी ओपन किया है। अब हम देखेंगे कि हम इस Scratch के अंदर ऑफलाइन यानी कि विदाउट इंटरनेट हम किस तरह डिफरेंट प्रोडक्ट्स को डेवलप कर सकते हैं, किस तरह डिफरेंट गेम्स बना सकते हैं। So before we start any like developing any game, कुछ टर्मिनोलॉजीज़ हैं जो हमें इसको हमें पता होना चाहिए। बाय डिफ़ॉल्ट आपको एक बिल्ली नज़र आएगी। इस बिल्ली को या इस करैक्टर को बोलते हैं Sprite, ठीक है। ये Sprite का सेक्शन जो है वो यहाँ पे नज़र भी आ रहा है। ये बाय डिफ़ॉल्ट एक Sprite है। इस Sprite का एक नाम होता है, ठीक है। इसको आप मूव कर सकते हैं, इसका साइज़ है, उसकी डायरेक्शन है। अब इस Sprite को हम डिलीट भी कर सकते हैं यहाँ से, और न्यू Sprite लाने के लिए ये चूज़ अ Sprite वाले आइकन के ऊपर क्लिक करके हम अपने कंप्यूटर के से अपलोड भी कर सकते हैं या हम कोई सिलेक्ट भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम इसको यहाँ पे क्लिक करते हैं तो Scratch के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट बहुत सारे करेक्टर्स ऑलरेडी मौजूद हैं और कुछ करेक्टर्स स्टैटिक हैं। करेक्टर्स यानी कि Sprite की टर्मिनोलॉजी बोली जाती है इसमें। कुछ Sprite स्टैटिक हैं यानी कि वो सिंगल इमेज हैं, और कुछ करेक्टर्स एनिमेटेड हैं। एनिमेटेड एनिमेटेड से मुराद ये है कि उन स्प्राइट्स का मल्टीपल उनके कॉस्ट्यूम्स हैं, मल्टीपल पिक्चर्स हैं। फॉर एग्जांपल ये Bear walking के ऊपर हम जब जा रहे हैं तो आप जैसे ही माउस ऊपर लेके जाएंगे तो आपको नज़र आएगा कि ये बियर चल रहा है, ठीक है। इसी तरह ये मुख्तलिफ करेक्टर्स जो है वो कुछ एनिमेटेड हैं और कुछ एनिमेटेड नहीं है। तो आप जिस भी करेक्टर को, फॉर एग्जांपल हम Bear walking वाले को ही सिलेक्ट कर लेते हैं। सो जिस तरह कैट हमारे पास एक Sprite आई हुई थी बाय डिफ़ॉल्ट, सो अब वो बियर हमारे पास आ गया है। इस बियर को हम साइज़ थोड़ा छोटा कर लेते हैं, हंड्रेड के बजाय इसको हम फिफ्टी करके एंटर करते हैं, तो ये बियर आपका साइज़ इसका स्मॉल हो गया। The second important thing in Scratch is the backdrop, यानी कि उसका माहौल, उसका बैकग्राउंड एनवायरनमेंट क्या है। तो backdrop का सेक्शन जो है वो ये है। चीज़ जिस तरह हमने Sprite पे क्लिक करके Sprite सेलेक्ट किया, इसी तरह हम backdrop के ऊपर क्लिक करके अपने मर्ज़ी का गेम के मुताबिक जो भी आप बनाना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अभी हम एक सिंपल सा एक एनवायरनमेंट बनाते हैं जंगल का, जिसके अंदर Bear वॉक कर रहा हो, ठीक है। अब हम इसमें देखते हैं कि कौन सा रेलेवेंट जो है backdrop हो सकता है हमारे लिए। इसमें कोई जंगल वाला एनवायरनमेंट हम ले लेते हैं, ये जंगल, ठीक है। इस जंगल के backdrop को हमने ले लिया। अब backdrop के ऊपर जंगल आ गया और आपके पास एक Sprite है, ठीक है। जिस इस Sprite के ऊपर जैसे हमने क्लिक किया हुआ है, अभी ये Sprite सिलेक्टेड है। इस Sprite के अगर आपने मुख्तलिफ कॉस्ट्यूम्स देखने हैं तो यहाँ पर कॉस्ट्यूम में जाएंगे तो इस पर नज़र आ जाएंगे कि इसके मुख्तलिफ कॉस्ट्यूम्स हैं, यानी कि मल्टीपल पिक्चर्स हैं, जिसकी वजह से हमें ये फील होता है कि वो करेक्टर मूव कर रहा है, ठीक है। हम इसके कॉस्ट्यूम को चेंज करके इसको हम ऐसा दिखा सकते हैं कि वो करेक्टर चल रहा है। अब हम आते हैं कोड की तरफ। ये स्क्रीन आपकी है कोड की, इसमें आपने कोडिंग लिखनी नहीं है, इसको बोलते हैं ब्लॉक बेस्ड प्रोग्रामिंग। सो आपके पास प्रोग्रामिंग पहले से हुई हुई है, आपने सिर्फ सेलेक्ट करना है, उसका सीक्वेंस देना है, ठीक है। तो दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होगी याद रखने वाली, एक तो Sprite है, Sprite का मतलब ये है कि आपका करेक्टर, और एक चीज़ है backdrop, तो हमने backdrop भी सिलेक्ट कर दिया। अब हम चाहते हैं कि इस करेक्टर को हम मूव कराएं कि वो यहाँ से चलता हुआ आगे जाए, ठीक है। तो आपका ये इवेंट जो है वो बेसिकली सबसे पहले इवेंट स्टार्ट किससे होगा, तो यहाँ पे कैटेगरीज ऑफ कोड्स हैं। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे जाते हैं इवेंट्स के ऊपर, तो हम अपनी प्रोग्रामिंग या अपनी गेम कह लें या अपनी एनिमेशन को स्टार्ट करेंगे किसी ख़ास की से। तो कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं, मैं नॉर्मली इसको यूज़ करता हूँ कि फॉर एग्जांपल ये वाला आ रहा है, एक कोड है, इसको हम ड्रैग करके यहाँ पे ले आएंगे। लिखा आ रहा है when space key is pressed, आप स्पेस के बजाय कोई और की भी डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ यहाँ पे when a a key is pressed, यानी कि जब आप ए दबाएंगे तो क्या हो, ठीक है। अभी तो हमने इसके नीचे कोड नहीं डाला, जब ए दबाएंगे तो हम चाहते हैं कि आप, अभी ये कोडिंग हो रही है इस Sprite के कॉन्टेक्स्ट के अंदर क्योंकि ये सेलेक्ट हुआ हुआ है, ठीक है। हमने कहा बियर को क्या इफेक्ट हो जब हम ए दबाएं, तो यहाँ पे हम चले जाते हैं मोशन में, यानी कि हम इसको चाहते हैं कि मूव करें।
तो यहाँ पे आप सबसे पहला सबसे बेसिक सा ऑपरेशन है मूव का, यानी कि टेन स्टेप्स वो आगे जाए। अगर आप इसको यहाँ पे लेके जाके ड्रैग करके इसके साथ जोड़ देते हैं, और अब मैं अगर ए की प्रेस करता हूँ तो आपको नज़र आ रहा है कि आपका बियर जो है वो मूव कर रहा है। ठीक है, ऑन प्रेसिंग ए की आपका बियर मूव कर रहा है फॉरवर्ड की तरफ। लेकिन हम चाहते हैं कि थोड़ा सा और रियलिस्टिक लगे, यानी कि वो वॉक भी कर रहा हो। तो अभी हमने इसको देखा था कि इस बियर के मुख्तलिफ कॉस्ट्यूम्स हैं। तो हम हर स्टेप से पहले क्या करते हैं, हम एक उसमें फंक्शन है लुक्स के अंदर आएगा, लुक्स कैटेगरी के अंदर इसका आ रहा है नेक्स्ट कॉस्ट्यूम, यानी कि हर एक ही प्रेस करने के ऊपर इसका कॉस्ट्यूम चेंज हो जाए। ठीक है, अब अभी हमारी कोडिंग क्या कर रही है कि हर ए प्रेस करने के ऊपर आपका नेक्स्ट कॉस्ट्यूम आ जाए और वो टेन स्टेप फॉरवर्ड चला जाए। अब अगर हम ए को प्रेस करते हैं तो आपको एक रियलिस्टिकली फील होगा कि बियर जो है वो वॉक करके राइट साइड की तरफ जा रहा है। एंड इफ़ यू वांट, इसमें सिर्फ एक और काम हम ऐड कर देते हैं आज की क्लास के अंदर, इस वीडियो के अंदर, कि हम चाहते हैं कि वो साउंड भी आ जाए, इसकी वॉकिंग का साउंड आ जाए। तो साउंड के टैब के अंदर भी बेसिकली आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस मौजूद हैं। आपके पास रिपोजिटरी भी मौजूद है। यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं इसी इसी करेक्टर के ऊपर क्लिक करते हुए हम साउंड्स के ऊपर गए, यहाँ पर हमने चूज़ अ साउंड किया और इसमें बहुत सारे साउंड्स अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल मैं एनिमल्स में चला जाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे बियर करके देखते हैं कि बियर का कोई साउंड अवेलेबल है कि नहीं, या वॉकिंग कर लेते हैं, वॉकिंग का देखते हैं कि वॉकिंग साउंड, ठीक है, कुछ भी साउंड हम अप्लाई कर सकते हैं इसमें। फॉर एग्जांपल अगर हम इसको लेके साउंड को करते हैं अप्लाई, और हम अपने कोड पे जाके हम कहेंगे कि साउंड, और हम यहाँ पे स्टार्ट साउंड का लगा सकते हैं कि जैसे ही मूव भी हो और वो स्नोरिंग साउंड भी आए।
ठीक हो गया। So I hope this was interesting to learn. अभी हम नेक्स्ट लेसन्स के अंदर हम इसको और एडवांस तरीके से देखेंगे कि हम किस तरह डिफरेंट गेम्स बना सकते हैं, इसके अंदर डिफरेंट एनिमेशंस बना सकते हैं। सो, उम्मीद करता हूँ कि इस लेसन के अंदर आपको बेसिक बुनियादी चीज़ समझ आ गई होगी कि किस तरह आपने Scratch को डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है और उसके अंदर एक करेक्टर डालकर, backdrop डालकर उसको एनिमेट करवाना है, यानी कि उसको वॉक कराना है। ये मैंने एक Bear walking के ऊपर किया, तो आप इसको डिफरेंट करेक्टर्स के ऊपर अप्लाई करें। हम आगे कमिंग लेसन्स में देखेंगे किस तरह हम अपना कस्टम Sprite भी बना सकते हैं, यानी कि जिसमें आप अपनी पिक्चर्स को डाल के अपने आप को मूव कराएं। Till then thank you very much. अल्लाह हाफिज़।